आप आईएएस के दैनिक हिंदी संपादकीय विश्लेषण में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम डिस्कस करने वाले हैं तीन आर्टिकल, जिसमें से पहला आर्टिकल है गरीबों को जीवन का अर्थशास्त्र, गरीबी के जीवन का अर्थशास्त्र, है ना, जो कि अभी हाल ही में अपने जो बनर्जी जी को Nobel Prize मिला है, तो उससे ही रिलेटेड ये आर्टिकल है, जो कि जैसे कि अभी तक तो हम लोगों ने सैद्धांतिक अर्थव्यवस्था है ना, सैद्धांतता उसकी समझ के बारे में तो देखा है, लेकिन ये जो इनका जो विकासवादी अर्थव्यवस्था है है ना, यानी कि व्यवहारिक अर्थव्यवस्था है, तो उससे उसी के कारण जो है तो ये जो Nobel Prize इनको मिला है, तो किस प्रकार से कई मायनों में ये डिफरेंट है है ना, तो किस तरह से अपने जो एक प्रकार से अर्थ अर्थशास्त्र को व्यवहारिक ढंग में एक प्रकार से परिवर्तित करता है, ज़मीनी स्तर पर उसको उतारता है, तो उसके संदर्भ में यह आर्टिकल डिस्कस करता है। और साथ ही साथ उनकी जो क्या अन्य से किस प्रकार से उनकी विशेषता है है ना, तो इसके बारे में आर्टिकल डिस्कस करता है है ना। तो उनकी साथ ही साथ अपनी जो है तो एक प्रकार से जो इस उनकी जो ये विकासवादी अर्थव्यवस्था, इसके संदर्भ में इसमें भी काफ़ी ज़्यादा कुछ समझ डेवलप होगी। साथ ही साथ ये आर्टिकल भी जो अपना ये हिंदुस्तान का है, तो ये भी लगभग इसी संदर्भ में ये आर्टिकल करता है। तो ये जो फर्स्ट आर्टिकल है और ये थर्ड आर्टिकल है, इन दोनों को हम लोग एक साथ पढ़ेंगे यहाँ पास, ठीक है। ये जो दोनों तो एक प्रकार से ये इसी का कंसाइज फॉर्म में कुछ और एक नया इसका अगला चरण इसको कहा जा सकता है, तो काफ़ी समराइज फॉर्म में, तो इन दोनों आर्टिकल को एक साथ पढ़ा जाएगा। वहीं अपना जो ये थर्ड आर्टिकल है, तो ये जो अपनी शांति का Nobel Prize जो मिला है, ये अबी अहमद जी को, इथियोपिया के पी एम हैं, तो उससे संदर्भ में ये आर्टिकल जो है तो कुछ इसमें डिस्कस किया गया है, तो वो भी काफ़ी मतलब कि ठीक ठाक अच्छा आर्टिकल है, जो कि जी वर्तमान वैश्विक दृष्टिकोण से यदि बात की जाए तो जो वर्तमान में चुनौतियाँ देखने को मिल रही हैं, है ना, चाहे वो कह सकते हैं कि गृह युद्ध की समस्या हो, जिस प्रकार से अफ्रीकी देश गुजर रहे हैं, आए दिन वहाँ सिविल वार छिड़े रहते हैं, ना, तो उन्हें भी एक प्रकार से यहाँ पर जो है तो एक लोगों को या अन्य देशों को एक सीख के तौर पे उनके कुछ अच्छे अच्छे मतलब कि जो उन्होंने इनिशिएटिव लिया था, तो उससे संबंधित ये आर्टिकल है, तो इसको हम लोग डिस्कस करेंगे, है ना। तो यहाँ पर स्पेशली दो आर्टिकल ये जो अपने जो दोनों Nobel Prize है, तो यूपीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट Nobel Prize है, है ना। चाहे वो शांति का Nobel Prize हो, तो ये तो शांति के दृष्टिकोण से बात की जाए तो ये अपना इंपॉर्टेंट आर्टिकल ये हो जाता है Nobel Prize. और वहीं यदि बात करें इकोनॉमिक्स के दृष्टिकोण तो ये अपना जो है जैसे अभिजीत बनर्जी जी ये भारतीय मुल्क के रहे हैं, तो इससे संबंधित है, तो ये भी काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है। और वर्तमान संदर्भ में देखा जाए तो जो बहुत सी अपनी जो योजनाएँ हैं तो वो भी बिहेवियरल इकोनॉमी की ही तरफ मतलब उसी से प्रेरित होती प्रेरित हैं, है ना। तो इसलिए भी इस जो इसकी जो महत्ता है तो और ज़्यादा बढ़ जाती है। इसलिए हम इन आर्टिकल इन दोनों ही Nobel Prize से रिलेटेड जो है तो इस आर्टिकल को डिस्कस करेंगे। चलते हैं अपने आर्टिकल की तरफ। ये पहला जैसे आर्टिकल है गरीबों के जीवन का अर्थशास्त्र। तो जहाँ पास जैसे कि ये जी ये जो अपने निरंजन राजाध्यक्ष जी का आर्टिकल है, तो इसमें जैसे कि यदि बात की जाए कि किस प्रकार से इन्होंने ये बनर्जी जी तो किस प्रकार से वो ज़मीनी स्तर पर अपने प्रयोग पे ज़्यादा फोकस करते थे, उसके बाद जो है तो किसी भी उसके आउटपुट पर पहुंचते थे, है ना। जैसे कि यदि बात की जैसे डोसा बेचने वाली महिला के पास जैसे कोई यदि अर्थशास्त्री जाते हैं तो उसके जिक्र की यदि बात कर की जाए तो उनमें से वो अर्थशास्त्री जो हैं तो मिस्टर बनर्जी ही थे, ठीक है। उन्होंने ये जो है तो गुंटूर की घटना है, तो इसका उन्होंने हालांकि अपने एक बुक में जो है तो इसका जिक्र भी किया गया है। तो जैसे कि बात करते हैं कि जो ये बनर्जी जी और उनके जो सहयोगी थे स्थानीय, तो जो है तो वो जब देखते हैं कि मतलब कि बहुत सी महिलाएं डोसा बेच रही हैं, ठीक है, तो उनमें से वो जो तो वो ये लोग जो है ये टीम उस महिला के पास जाती है जो कुछ अपेक्षाकृत औरों के बजाय थोड़ा सा कम व्यस्त है, है ना। तो जब वहाँ पास वो गए तो उनसे जो है तो गरीबों से मतलब गरीबी से संबंधित कुछ उन, उन्होंने क्वेश्चन रेस किए और क्वेश्चन जब पूछे गए तो उसमें से जैसे कुछ हद तक जैसे उनकी महिलाओं द्वारा जवाब भी दिया गया कि है ना, जैसे उनके छोटे छोटे उद्यम हैं तो उनको किस प्रकार से बढ़ाया नहीं जा सकता, और यदि बढ़ाया जा सकता है तो इससे जैसे कि कई प्रकार के जो व्यवसाय यदि करते हैं तो उससे क्या होता है कि जो स्पेसिफिक उनकी जो वो क्वालिटी है, स्किल है, तो वो भी काफ़ी ज़्यादा प्रभावित हो जाती है, है ना। इस प्रकार के चैलेंजेस को अभी उन्होंने मतलब कि जिक्र किया है। तो गरीबों के जो आर्थिक जीवन पर जो एक प्रकार से कह सकते हैं कि जो ज़मीनी स्तर पर के अनुभवों के अनुसार जो उन्होंने एक बेहतर पेपर रिसर्च अपना तैयार किया था, है ना, मिस्टर बनर्जी और उनकी वाइफ एस्टर डफलो ने, तो उन्होंने इसमें लिखा भी है। उस साथ ही साथ उसके केंद्र में जो है तो इसी घटना का भी एक प्रकार से डोसा बनाने वाली जो एक घटना है गरीब लोगों से संबंधित, तो इसको भी उन्होंने इस, इसमें इंक्लूड किया अपनी इसमें, है ना। और दो हज़ार छः के ये जो घटना है तो उस इसका जो जिक्र है, तो ये जो उनकी जो आने वाली बुक है कि poor economics rethinking poverty and the ways to end it में उसको इस इन्होंने विस्तार से इसके बारे में वर्णन भी यहाँ पास किया गया है, है ना। तो ये गरीबों के जीवन को समझने के लिए जैसे बात करते हैं कि ये जो इन अर्थशास्त्रियों को एक प्रकार से ज़मीनी स्तर पर प्रयोग है, उन्होंने इन चीज़ों को मतलब कि एक प्रकार से कह सकते हैं कि व्यवहारिक ढंग से उस उन चीज़ों को पहले उन्होंने खुद उसको अनुभव किया, उसका प्रयोग किया, तब जाकर किसी रिजल्ट पे पहुँचे हैं, है ना, न कि केवल सैद्धांतिक दृष्टिकोण से। और उन्होंने इसके लिए जो अपनी एक तकनीक अपनाई थी तो वो एक प्रकार से कह सकते हैं कि मेडिकल रिसर्च वाली तकनीक थी, है ना। कैसे, जैसे उन्होंने प्रयोग के तौर पर उन्होंने किस प्रकार प्रयोग किया कि जैसे उन्होंने दो समूहों को जो है तो बिना किसी क्रम के ऐसे रैंडमली उठाया, उसका चयन किया। फिर एक समूह को उन्होंने क्या किया कि उसके थोड़े से जो रूटीन है उसमें थोड़ा परिवर्तन कर दिया। ठीक, अब परिवर्तन करने किया, जबकि जो दूसरा वो था सम ग्रुप था, तो उस दूसरे ग्रुप में क्या किया कि वो जो एक प्रकार से जो ट्रेडिशनल तरीका था, पुराना तरीका था, उसको उसी उस पर रहने दिया। ठीक है, इसके बाद जो है तो उन्होंने उस जो टीम है उस टीम ने मतलब कि उसका एक अवलोकन किया और अवलोकन करने के बाद जो है तो इसमें से कुछ उन्होंने रिजल्ट भी मतलब कि उसके निकले, तो उस आउटपुट के बारे में उन्होंने जिक्र भी किया है। साथ ही साथ जो है तो डफलो जो है तो उनके उनका भी मतलब कि कहना है कि जो गरीबों के साथ जैसे उन्होंने जो मतलब कि साथ में जब अनुभव उन्होंने लिया तो वो बताते हैं कि वे हमारी तुलना में कहीं अधिक ज़्यादा जटिल जीवन जीते हैं, है ना, और हेज फंड मैनेजर की तरह पैसों को खर्च करते हैं। Hedge fund manager in the sense of कि जैसे कोई निवेशक या संस्थागत निवेशक होते तो वो अपनी पूंजी को किस प्रकार से सटीक ढंग से उसका प्रयोग करते हैं, है ना, इसकी किस प्रकार से संपत्ति में उसका कहाँ पास उसका वो किया जाए, निवेश किया जाए, उसी तरह से वो भी जो है तो जो गरीब गरीब तबका होता है तो वो भी अपने जो फंड हो होते अपने पैसे होते उसका भी जो है तो बेहतर तरीके से निवेश करने का प्रयास करता है, है ना। साथ ही साथ जो है तो जैसे कि यदि बात की जाए कि जैसे नॉर्मल सी चीज़ें होती हैं कि मूलभूत आवश्यकताएं जो हैं जैसे पाँच स्वच्छ पानी है या ईंधन है, तो उनसे इतर जो है तो ज़्यादातर जो रोज़ रोज़मर्रा की ज़रूरत है उन पर भी चिंता करने के साथ साथ हमें उनकी अन्य चीज़ों पर भी ध्यान देने की ज़रूरत है, है ना। साथ ही साथ यदि बात की जाए कि इसके संदर्भ में कुछ साल पहले की रिसर्च में भी उन्होंने ये किया गया कि जैसे अर्थशास्त्री इन्होंने जो है तो उदयपुर राजस्थान जो है तो वहाँ पर उन्होंने इससे इसके संदर्भ में कुछ प्रयोग भी किए, रिसर्च भी किया। तो उन्होंने ये देखा कि जैसे ए, सरकार का जैसे इनिशिएटिव है कि मुफ्त टीकाकरण करवाने की, तो जो महिलाएं हैं तो वो मुफ्त टीकाकरण की सुविधा का लाभ उठाने से एक प्रकार से मतलब उसका लाभ नहीं उठा रही हैं, है ना। वे अपने बच्चों को सरकारी क्लिनिक में नहीं ला रही थी, है ना। तो इसके पीछे जब उन्होंने देखा कि आखिर ये समस्या क्यों ऐसी हो रही है कि लोग क्यों नहीं आ रहे हैं जबकि मुफ्त भी है, है ना। और साथ ही साथ इससे भी बड़ी समस्या ये थी कि इस समस्या को सॉर्ट आउट कैसे किया जाए। तो जैसे कि इनकी जो एम I T की टीम है तो उसने एक प्रयोग किया। तो उन्होंने प्रयोग के तौर पे ये काम किया कि जैसे उन्होंने क्या किया कि कुछ गांव में जैसे महिलाएं वगैरह कुछ बच्चे उनको टीका लगवाने आती थी, तो उनको क्या किया कि एक किलो दाल सभी को एक एक किलो दाल क्या किया वितरित कर दिया। और जब ऐसा उन्होंने प्रयोग किया तो ये ज़्यादा मतलब कि चर्चित खबर हो गई। तो इससे क्या हुआ कि जो टीकाकरण की दर थी तो वो जो जो टीकाकरण की दर पहले अठारह परसेंट हुआ करती थी तो वो बढ़ करके लगभग लगभग उनतालीस परसेंट हो गई, यानी कि इतना ज़्यादा इजाफा देखने को मिला इस प्रयोग से उनके।
है ना। यानी कि ये काफ़ी बेहतर सफल प्रयोग रहा। और साथ ही साथ जो है तो उनके जो अन्य पसंदीदा यदि नीतिगत सुझाव की बात करें तो उसमें भी इसी प्रकार के जो है तो काफ़ी सरल सुझाव की बातें वो करते हैं, ज़मीनी स्तर से जुड़े हुए सुझाव, है ना, ना कि एक प्रकार से हवाबाजी या सैद्धांतिक स्तर पर वैसे ज़्यादा नहीं, जो प्रायोगिक तरीके से जो व्यावहारिक हो उस ढंग के उनके इस प्रकार के सुझाव हैं। इससे क्या होता है कि जो गवर्नमेंट इनिशिएटिव लेती है तो उसका भी एक प्रकार से यथोचित व्यक्ति तक लाभ पहुंच पाता है, है ना। यदि बनर्जी और डफलो के जो सबसे व्यावहारिक कामों में से एक और जैसे कि गरीब परिवारों के पैसे खर्च करने के तरीके पर भी उन्होंने मतलब काफ़ी ज़्यादा इस बारे में भी उन्होंने रिसर्च किया, है ना। आमतौर पे ऐसा माना जाता है कि गरीब परिवार जो है तो भूख से लड़ते रहते हैं और हर अतिरिक्त पैसे का इस्तेमाल वे हैं तो अन्न जुटाने में करते हैं। तो इन दोनों ने जब काफ़ी ज़्यादा मतलब कि इस बारे में अध्ययन किया तो उनकी रिसर्च में ऐसा पाया गया कि गरीब अक्सर अपने अतिरिक्त पैसों को टेलीविज़न या त्योहारों या महंगे स्वादिष्ट भोजन पर खर्च करते हैं, है ना। उनकी उस पर साथ ही उन्होंने इस चीज़ का जिक्र अपने बुक में भी लिखा है कि जैसे गरीबों की जो प्राथमिकता ऐसी चीज़ें हैं जो उनके जीवन की जो समस्या मतलब कि एक उबाहट सी हो जाती है उसको कम करने से रिलेटेड वो जो है तो अपनी उस उस चीज़ को प्राथमिकता देते हैं, है ना। साथ ही बनर्जी जी भी कहते हैं कि उन्हें लंबा जीवन जीने के लिए केवल पोषण नहीं चाहिए बल्कि लंबा जीवन जीने की एक वजह भी चाहिए, है ना। केवल उनके लिए पोषण ही मायने नहीं रखता है बल्कि एक कुछ वजह भी मायने रखते हैं जिसके लिए वो जीवन जीने के लिए मतलब तत्पर हो सकें। तो साथ ही जैसे कि उन्नीस सौ सत्तर के दशक में आर्थिक विकास के लिहाज से बात की जाए कि एक खास मैक्रो इकोनॉमिक बिंदु जो उसको भी उन्होंने सामने रखा। और जब ये मैक्रो इकोनॉमिक्स को इन्होंने एक प्रकार से उसी समय रखा था जब मैक्रो फाउंडेशन के साथ इसको जोड़ने की बातें हो रही थी, है ना। जैसे कि इसका इन the sense of बात की जाए कि जैसे कि ज़मीनी विवरण है उनको समझने के बाद ही बड़ी तस्वीर बनाई जाए, है ना। कोई भी विज़न हो तो डायरेक्ट एक प्रकार से पहले उसको ज़मीनी स्तर पर प्रयोग करके समझा जाए और फिर उसको एक बड़े लेवल पे इम्प्लीमेंट करने की बातें हो जाए, है ना। तो इसको उदाहरण के तौर पे जैसे समझा जा सकता है कि जैसे जिन जिन पंचायतों का संचालन महिला नेतृत्व के हाथ में होता है तो उनमें उन सार्वजनिक मदों में अधिक ज़्यादा सरकारी धन खर्च होता है जो उनकी प्रायोरिटी में होते हैं, है ना। जैसे कि स्वच्छ जल है संबंधित है और भी, है ना। तो गरीबों को अनाज देने संबंधी बात की जाए कि गरीबों को अभी जैसे कि ये मामले भी काफ़ी ज़्यादा अपने यहाँ भी जैसे कि पी डी एस सिस्टम को ख़त्म कर दिया जाए, कैश वाली सिस्टम इसकी जगह पे कैश देना शुरू किया जाए। तो इससे संबंधित यदि बात की जाए तो जैसे कि गरीबों को अनाज दिया जाना चाहिए या नगद, है ना। और ये क्या नगद देने का मतलब ऐसा होगा कि वे अपने मनोरंजन या शराबखोरी में इन चीज़ों को मतलब कि उड़ा देंगे, इस इस तरह की भी संभावनाएं बनती है ना कि यदि आप जैसे कि पहले क्या था कि फूड सिक्योरिटी से रिलेटेड जो है तो पहले खाद्य सुरक्षा की समस्या काफ़ी ज़्यादा होती थी, तो उससे संदर्भ में जो है तो पी डी एस का सिस्टम लाया गया था, है ना। अब तो एक प्रकार से आत्मनिर्भरता हो गई है, तो इस चीज़ की अब थोड़ी सी रिलेवेंसी कम देखने को मिलती है। तो इसकी जगह पे अब ऐसी भी बातें हो रही हैं कि नगद दिया जाए। तो इससे समस्या इससे लोगों को मतलब कि ये भी आशंका व्यक्त होती है कि जब नकद दिया जाएगा तो इससे लोग क्या है इसका दुरुपयोग करेंगे, है ना, और इसका जो है तो गलत चीज़ जैसे कि मनोरंजन या शराबखोरी में पैसे को उड़ा दिया जाएगा, जबकि खाद्य खाद्य की सुरक्षा की बात किया तो वो जो है तो दूर ही रह जाएगी, है ना। तो इसमें जो है तो यदि हम यहाँ बात करें कि उनके मुताबिक जो है तो बनर्जी जी के मुताबिक जो है तो उनका ऐसा मानना है कि जो लोग हैं तो वो नकदी का इस्तेमाल उस चीज़ को ख़रीदने के लिए करेंगे जो वे ख़रीदना चाहते हैं, है ना, और वह चीज़ कभी आभूषण तो कभी शराब होगी, यानी उनकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से, है ना। बल्कि यदि वे यह भी सोचते हैं कि उनके पास काफ़ी अनाज है तो वे उसे बेच भी देंगे, है ना। तो इसी के संदर्भ में एक प्रकार से यदि हम बात की जाए कि डफलो का भी ऐसा ही मानना है कि जैसे उन्होंने कहा कि जैसे मेरी राय में गरीबों को यह कहना अनुचित है कि उनकी प्राथमिकताएं गलत हैं, है ना, और उन्हें बदलने की ज़रूरत है, है ना। हम यदि उनकी परिस्थितियों में होते तो हम भी सेम वही करते जैसे वो कर रहे हैं। तो वो इसके साथ ही वो एक प्रकार से बेहतर समाधान भी यहाँ पर बताते हैं कि जैसे इसकी बजाय यदि हमें ये सुनिश्चित करने की ज़रूरत है कि जिन पोषक तत्वों की उन्हें आवश्यकता है तो वो उनकी एक प्रकार से आसान पहुंच में हो, साथ ही साथ काफ़ी अफोर्डेबल हो, कि जो उनको ईज़िली आसानी से उपलब्ध हो सके। इस तरह से क्या होगा कि उनको पर्याप्त मात्रा में पोषण भी मिल सकेगा और उनके पास जो तो अन्य जो ज़रूरत की उनकी चीज़ें हैं तो उसकी भी पूर्ति हो जाएगी, है ना। उदाहरण के तौर पे जैसे कहा जा सकता है कि जैसे यदि हम आयरन और आयोडीन युक्त नमक जो है तो काफ़ी ज़्यादा सस्ता कर देंगे तो इससे क्या होगा, इसके कई फ़ायदे हो जाएंगे, जिससे वयस्क और बच्चे जो हैं तो उनको जैसे एनीमिया जैसी समस्याएं देखने को मिलती हैं तो ये समस्याएं काफ़ी कम हो जाएंगी, है ना। और ये जो तो एक प्रकार से सार्वजनिक धन का भी एक बेहतर इस्तेमाल हो सकेगा, जो सरकार अब ये जैसे कि इन बीमारियों को दूर करने में जितना ज़्यादा पैसा खर्च कर रही है ना, तो इससे भी जो है तो एक प्रकार से सार्वजनिक धन की भी एक प्रकार से बेहतर बचत हो पाएगी इससे। तो ये से ये अर्थशास्त्री जैसे भारत सरकार से ये अपेक्षा करते हैं कि जैसे पंद्रह साल और उससे ऊपर के जैसे प्रत्येक नागरिक हैं तो उनको बायोमेट्रिक पहचान के आधार पर नकदी हस्तांतरित करने की चाहिए, है ना। जैसे कि अभी यहाँ पास कांग्रेस सरकार ने जो है तो न्याय योजना लेके आई थी, जैसे कि बहत्तर हज़ार रुपये सालाना के हिसाब से हर व्यक्ति को देने की बात की गई थी। तो ये इन्हीं की सुझाई हुई, मिस्टर बनर्जी जी की ही सुझाई हुई योजना थी, है ना। तो ये जो विकासवादी अर्थशास्त्री हैं तो इनका यही मानना है कि जो है सरकार से इनकी ऐसी अपेक्षा कि लोगों को जो पंद्रह साल या उससे अधिक हैं तो उनको प्रत्येक नागरिक को क्या किया जाए कि कैश ट्रांसफ़र किया जाए, है ना। तो जैसे कि एक सार्वभौमिक स्वास्थ्य बीमा भी लागू करना चाहिए, जिससे जो सड़क दुर्घटना अन्य से भी जो है तो एक प्रकार से बड़ा ऑपरेशन भी एक प्रकार से कवर हो सकेगा। साथ ही जो है तो सरकार को लगभग जो है तो प्रत्येक घर को साफ़ पेयजल मुहैया भी कराने की बातें मतलब कि ये अर्थशास्त्री करते हैं। तो वहीं टीकाकरण के लिए भी गरीबों को प्रोत्साहित करने की जरूरत से संबंधित बातें भी की जाती हैं।
है ना। तो क्योंकि जो अपने मतलब कि बच्चों के टीकाकरण के लिए जो यहाँ पर समस्या ये भी देखने को मिली इनके अनुसार कि जैसे ये लोग टीकाकरण के ख़िलाफ़ नहीं है, बल्कि इसको एक प्रकार से डिले करते रहते हैं, एक लचरता सी लोगों में देखी जाती है। तो इसी के यदि हम अगले क्रम में बात करें कि इसी आर्टिकल पे कि जैसे ये अभिजीत बनर्जी जो है तो ये भारत की गरीबी पर शोध करने वाले ऐसे पहले ही अर्थ अर्थशास्त्री नहीं हैं, बल्कि ये जिन्हें इस, इस संदर्भ में नोबेल मिला है, बल्कि इस सिलसिले में यदि बात की जाए तो सबसे पहला प्रयास जो है तो मिस्टर गुन्नार मिर्डल का था, है ना, जिन्होंने क्या किया कि भारत की जो गरीबी को पहला अर्थशास्त्रीय आधार दिया था। और इसके बाद यदि बात की जाए सेकंड नंबर पे तो जो मिस्टर अमर्त्य सेन हैं तो उनकी बात की जाती है कि जिन्होंने जैसे कि गरीबी और एक स्पेशल तौर पे कुपोषण है तो उसको प्रायोरिटी के तौर पे रखा था, है ना। तो जो जिसकी मतलब कि आज भी ज़्यादा काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंस है। और गुन्नार मिर्डल से लेकर के अमर्त्य सेन तक की जो विकासवादी अर्थशास्त्र अर्थशास्त्र यहीं से निकला था, उसी की जो अगली धारा है तो वही जो है तो अभिनीत बनर्जी जी की धारा के रूप में देखने को मिलती है और मिस्टर एस्टर डफ्लो की, है ना। तो यही विकासवादी अर्थशास्त्र की जो धारा है यही है, वो अगला प्रक्रम यही है, है ना। और ये जो विकासवादी अर्थशास्त्र की यदि बात की जाए तो ये जो इसमें इसके इसकी बात करते हैं कि अर्थशास्त्र की वह ऐसी धारा ये है कि जो गरीबों को आर्थिक व्यवस्था का एक अभिन्न हिस्सा मान करके चुप नहीं हो जाती, बल्कि ये प्रतिबद्धता भी रखती है कि गरीबों गरीबी को सरकारी प्रयासों से किस प्रकार से ख़त्म किया जा सकता है, है ना। और गरीबी कम या ख़त्म करने के लिए जो है तो जैसे पिछले काफ़ी समय जैसे देश में कई प्रकार की जो योजनाएं चल रही हैं तो वो भी स्पेशली ये तो इसी विकासवादी अर्थशास्त्र की ही सोच से एक प्रकार से प्रेरित प्रेरित है, है ना। अब इनके यदि हम बात करते हैं कि जो विकासवादी अर्थशास्त्री हैं तो इनके संदर्भ में यदि बात की जाए तो इनके कुछ मतलब कि जो समस्याएं और गरीबी की जो चुनौतियां यहाँ पर देखने को मिलती है देश में, तो उससे संबंधित इनके कुछ सुझाव भी हैं, है ना। तो इनसे जैसे कि इनके दो योगदान काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण माने जा सकते हैं कि जैसे कोई भी नीति या गरीबों को लाभ देने का जो कोई रास्ता कितना कामयाब होगा, इससे जानने के लिए जो है तो उन्होंने मेडिकल साइंस के उस औजार को उधार लिया था, जैसे रैंडम कंट्रोल ट्रायल कहा जाता है, इसके बारे में पिछले जिक्र किया गया है, है ना। यानी ऐसा तरीका जिससे किसी भी नई दवा या नुस्खे को प्रकार से परखा जा सके ज़मीनी स्तर पर कि वो कितना ज़्यादा कारगर होगा, है ना। साथ ही साथ जो है तो गरीबी उन्मूलन के लिए भी उन्होंने काफ़ी ज़्यादा जिस संस्था की नींव रखी थी उससे भी प्रयोगशाला का ही नाम दिया, जैसे पॉवर्टी एक्शन लैब भी इसका नाम उन्होंने दिया। और दूसरा इनका महत्वपूर्ण योगदान माना जा सकता है कि उन्होंने जो है तो गरीबों से दूर रहकर सिर्फ सिद्धांतों के जरिए गरीबों को समझने की कोशिश नहीं की, है ना, बल्कि उन्होंने गरीबों के साथ एक प्रकार से व्यवहारिक ज़मीनी स्तर पर रहकर रह कर के अनुभव के साथ इन चीज़ों को सॉर्ट आउट करने का प्रयास किया है, ताकि जो है तो वो उनके जीवन के दबावों और उसकी वजह से बनने वाली जो सोच और व्यवहार है, एक प्रकार से जो माइंडसेट बनता है तो उसको भली भांति समझ सकें और तब उसको जो है तो उसी चीज़ को फिर जो है तो बेहतर तरीके से आगे उसको सॉर्ट आउट करने का प्रयास कर सकें, है ना।
और अभिनीत अभिजीत बनर्जी जी जो उनकी जो एक विशेषता की बात की जाए जो उन्हें अन्य अर्थशास्त्रियों से अलग करती है, तो वो यही उनका एक प्रकार से अनुभववादी अर्थशास्त्री उनका एक विशेषता है, जो कि दूसरे जब दूसरे अर्थशास्त्री ऐसा कहते हैं कि अगर गरीबों को सीधे धन दे दिया जाता है तो उसका वो अपव्यय कर देंगे, तब यहाँ पर बनर्जी जी की जो राय है तो इनसे बिल्कुल उलट है। उनका ऐसा मानना है कि यह अपव्यय नहीं है बल्कि अतिरिक्त धन से जो है गरीब दरअसल अपनी नीरस ज़िंदगी में रंग भरने की कोशिश करते हैं, है ना, उनका ऐसा मानना है। वहीं जैसे कि न्याय योजना भी तो वही कांग्रेस पार्टी को जो सुझाई गई योजना थी वो भी इन्हीं से संबंधित, मतलब कि इन्हीं के द्वारा सुझाई गई योजना थी जो सेवेंटी टू थाउजेंड रुपीज़ सालाना की देने की बात हुई थी। तो ये जो मतलब कि जो अर्थशास्त्र की ये जो धारा है, विकासवादी अर्थशास्त्र की धारा है, तो ये इसकी ज़्यादा मतलब कि इतनी ज़्यादा व्यापक हो कि इन्हीं के विकासवादी अर्थव्यवस्था अर्थशास्त्र से ही प्रेरित होकर के जैसे W H O U N O ने भी अपने जो गरीबी उन्मूलन उनके प्रोग्राम हैं तो उसमें जो है तो प्रोत्साहन संबंधित जो तत्व हैं तो उनको भी उन्होंने मतलब कि इसको इंक्लूड किया है, है ना, अपने उस पर अपने एजेंडे पे। तो निश्चित तौर पे ये काफ़ी ज़्यादा वर्तमान संदर्भ में यदि बात की जाए तो ये ये जो अर्थशास्त्र की जो धारा है तो काफ़ी ज़्यादा मतलब कि तर्क तर्कसंगत है और वर्तमान समय में बहुत ही ज़्यादा प्रासंगिक भी है, है ना। इसीलिए जो है तो ये जो अर्थशास्त्र की इसी धारा की जीत के तौर पे इस नोबेल पुरस्कार को माना जा सकता है, है ना। तो इस आर्टिकल में इतना ही। चलते अपने नेक्स्ट आर्टिकल पे, जो आर्टिकल है शांति के पुरस्कार से रिलेटेड आर्टिकल है कि जैसे ये अबी अहमद जी को ये नोबेल पुरस्कार मिला था, तो ये जो इथियोपिया के प्रधानमंत्री अबी अहमद अली हैं तो इनको जो है तो नोबेल शांति पुरस्कार मिला, तो कुछ उनके काफ़ी ज़्यादा विशिष्ट कार्यों के कारण मिला है नोबेल पुरस्कार, है ना। और ये उपलब्धियां जो इन्हें हैं तो ये उनकी उम्र से भी कहीं ज़्यादा बड़ी हैं, है ना, ये फोर्टी थ्री ईयर के हैं। तो जैसे कि ये बात हम करते हैं कि इन्होंने शुरुआती दौर पे जब राजनीति पे में कदम रखा था तो लगभग लगभग जो है तो काफ़ी ज़्यादा मतलब कि तब इथियोपिया की जो हालत है तो बहुत ज़्यादा खस्ता हाल थी, एक प्रकार से बहुत ज़्यादा पिछड़ा गरीब जाति युद्ध में उलझा हुआ अफ्रीकी देश के प्रधानमंत्री के तौर पे ये यहाँ पास मतलब कि बने थे, है ना। तब जो है तो उन्होंने इन्होंने इन चीज़ों पे काफ़ी ज़्यादा मतलब प्रयास किया और जो वहाँ पास विभिन्न प्रकार की जटिलताएँ थीं, गृह युद्ध जैसी समस्याएँ इथियोपिया में मतलब कि वो थी, तो उन्होंने वहाँ पर एक प्रकार से लोकतंत्र का एक आश्वासन बनकर के ये, ये अबी अहमद वहाँ पास बनकर उभरे थे, है ना। और बदलाव के लिए उन्होंने क्या किया था कि हथियार का नहीं बल्कि उन्होंने विचार का जो नारा दिया था वही मतलब काफ़ी ज़्यादा कारगर रहा है और उसने सभी जो जाति समूह है उनको काफ़ी ज़्यादा एक प्रकार से आकर्षित किया है, है ना।
यदि इस पे उनके और प्रयासों पे देखा जाए तो लोकतंत्र के प्रति उनकी प्रतिबद्धता का सबसे बड़ा उदाहरण के तौर पे देखा जाए तो उन्होंने जब उन्होंने जो है तो न सिर्फ सभी राजनीतिक बंदियों को रिहा कर दिया था, बल्कि अठारह महीनों तक जो इथियोपिया की जेल में रहने के बाद अमेरिका में निर्वासित जीवन बिता रहे लोकतंत्र समर्थक इथियोपिया के नेता जो बिरटुकन मिडेस्का थे, उनको उन्होंने वापस बुलाया, निर्वासित थे तो, और साथ ही साथ न सिर्फ बुलाया बल्कि उन्हें जो है तो इलेक्शन कमीशन का अध्यक्ष भी नियुक्त किया था, है ना। तो बहुत ही मतलब कि इसको लोकतंत्र के पक्ष में बहुत ही बड़ा इसको कदम माना जा सकता है, है ना, और बहुत ही अच्छा इनिशिएटिव इसको कहा जा सकता है। तो अबी अहमद जो है तो अपने देश के विभिन्न जाति समूहों को एक प्रकार से उन्होंने साथ लेकर के सभी को इंटीग्रेट करने की बातें की, है ना। और वहीं उन्होंने अपने पड़ोसी देशों के साथ भी काफ़ी ज़्यादा रिश्तों को सुधारने का प्रयास किया, है ना। जहाँ इरिट्रिया और इथियोपिया के बीच काफ़ी ज़्यादा मतलब कि सीमा विवाद संबंधित आपसी झगड़ा होते रहते थे, कई दशकों से पुरानी समस्या बनी हुई थी, तो उसको भी उन्होंने काफ़ी ज़्यादा सॉर्ट आउट किया और न केवल झगड़ों को मतलब कि उन्होंने मतलब कि उसमें विराम लगाया, बल्कि जो दोनों देश हैं उनके रिश्तों को भी काफ़ी ज़्यादा मतलब सामान्य बनाने की पहल की। इसके लिए उन्होंने क्या किया कि अपने जो जिस सीमा में मतलब दोनों देशों के बीच विवाद था तो उस सीमावर्ती कस्बों को ही उन्होंने इरिट्रिया को दे दिया था, है ना। तो जो दोनों देश के बीच जो है तो सीमाओं को भी उन्होंने मतलब कि खोलने का प्रयास किया गया। तो ये बहुत ही काफ़ी अच्छा इनिशिएटिव इसको माना जा सकता है। और एक वैश्विक दृष्टिकोण से बात की जाए तो एक संदेश, शांति के संदेश के तौर पे इसको देखा जा सकता है, है ना। इसीलिए जो है तो अबी अहमद को ये नोबेल शांति पुरस्कार एक प्रकार से इनके इसी विशिष्ट कार्य के लिए भी देखा गया है। और देश के भीतर और बाहर के तनाव को कम करने का जो सीधा फ़ायदा भी उस इथियोपिया को देखने को मिला था, जैसे कि जो संसाधन जो है तो वो लड़ाई झगड़े में मतलब खर्च हो जाता सरकार का, तो जो है तो अब विकास की दिशा पे उसको लगाया गया, तो उससे काफ़ी ज़्यादा मतलब कि एक सकारात्मक दिशा मिली विकास को भी, है ना। और वही जैसे कि साथ ही उन्होंने अपनी जो पिछली सरकार की जो मार्क्सवादी अर्थव्यवस्था उसमें भी काफ़ी कुछ बदलाव किया और साथ ही निजीकरण और उदारवाद को भी व्यापक स्तर पर विस्तारित किया। साथ ही साथ इथियोपिया की जो, इसीलिए उनकी इन्हीं कारगर नीतियों के कारण जो है तो इथियोपिया जो है तो आज सबसे तेज़ी से विकसित हो विकास करने वाली अर्थव्यवस्था के रूप में उभर उभर कर आई है, है ना। हालांकि वहाँ पर विभिन्न प्रकार की चुनौतियाँ भी हैं, जैसे कि भारी बेरोजगारी इसकी जैसी समस्याएँ हैं, है ना, बदहाली अफ्रीकी अन्य देशों की तरह हैं, लेकिन अन्य देशों जहां अफ्रीका में अन्य देशों में मतलब काफ़ी ज़्यादा जैसे नाइजीरिया या दक्षिण सूडान की बात करें, वहाँ पर बहुत ही ज़्यादा मतलब समस्याएं देखने को मिलती, तो उसके संदर्भ में बात की तो इथियोपिया जो है तो काफ़ी कुछ आगे निकल चुका है, है ना। उसमें काफ़ी बहुत ज़्यादा सकारात्मक पहल भी वहाँ पास की गई है। तो निश्चित तौर पे इस अनिश्चय के ये जो दौर है तो उसमें अबी अहमद जो है तो इथियोपिया के लिए एक प्रकार से एक उम्मीद के तौर पे उभरे हैं। और निश्चित तौर पे यहाँ पर से राइटर ने एक सवाल भी मतलब किया है कि क्या बाकी दुनिया खासकर अफ्रीका के अन्य देश है तो उनसे क्या कोई सबक ले सकते हैं या लेंगे क्या, है ना। तो निश्चित तौर पे ये बहुत ही अच्छा उनका कदम रहा है जो कि वैश्विक दृष्टि से भी काफ़ी ज़्यादा सराहनीय रहा है ना। तो बस आज इस आर्टिकल में इतना ही दोस्तों। इस video को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।